आर्टिलरी में जो बच्चा जा रहा है उसको छः महीना तो बेसिक, जो पहले नौ महीने के बेसिक होता था तो उसको आप छः महीना ले आए। तो छः महीना के बाद जब यूनिटों में जाएगा तो उसको गन सीखने में, आर्टिलरी के इतने बड़े बड़े गन होते हैं, इतने हथियार होते हैं, उसको सीख नहीं पाएगा वो। जो बच्चे पिछले डेढ़ साल से अपना फिजिकल, अपना मेडिकल, रिटर्न की तैयारी में लगातार पैसे खर्चा कर रहे हैं, गार्जियन लोन सूद लेके पैसा दे रहा है, उनके क्या गलती थी, उनके बारे में आप क्यों नहीं सोचे? लेकिन सरकार को एक बार मैं आपके Lallantop के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि सर इसके ऊपर सरकार को एक बार आप मैसेज पहुंचाइए कि इसके ऊपर विचार कीजिए कि जो पचहत्तर परसेंट ट्रेंड सोल्जर आ रहे हैं ना, उसको रिप्लेसमेंट जल्दी दीजिए।
मेरा नाम सिद्धांत है और आप Lallantop देख रहे हैं। हम इस समय arrah में हैं और arrah इन दिनों Agneepath को लेकर स्टूडेंट्स के protest जो किंचित वायलेंट हो उठा है, जिसमें गाड़ियों में, ट्रेन, रेलगाड़ियों में, बोगियों में आग लगाना, पत्थर चलाना, वायलेंस होना, ये सब भी अब खबरें आने लगी हैं। ऐसे में हम शहर में आए और हमें किसी ने बताया कि यहाँ पर एक व्यक्ति हैं जो एक सर्विसमैन हैं, वो आर्मी में रह चुके हैं और इस पूरी जो जो छात्र तैयारी करते हैं, जिनको सेना में जाना होता है, वो उनकी मदद करते हैं, मतलब उनको ट्रेनिंग देना, उनको सिखाना, ऐसी कुछ बातचीत हमें पता चली है। तो हमने उनको ट्रेस आउट किया और हम उनसे बातचीत करने की और इस पूरे मुद्दे पर एज एन एक्स सर्विसमैन और एज अ ट्रेन ट्रेनर उनका क्या सोचना है, हम इस पे थोड़ी बातचीत करेंगे। और Pankaj, इधर अब हम ना, हाँ, चंदन जी नाम है ना आपका, चंदन पांडे।
जी सर, जी जी, जय हिंद सर।
हाँ, नमस्ते सर, जय हिंद। आ, सर आ, आप का आ, क्या रहा है, मतलब मैं आप सर्विस में रहे हैं, क्या रहा है सर्विस, कब से कब तक, कहाँ कब गए सर्विस में, क्या था बताएं जरा सागर।
जी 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 मैं सर पहले तो मैं आपका धन्यवाद देना चाहता हूँ कि मुझे इसके लायक आप समझे।
अरे नहीं सर, आप
और मैं जितने भी आपके चैनल को देख रहे हैं मैं सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ।
आप सर्विस में रहे सर, आप ठीक है, आपने बड़ी सेवा की।
जी जी आ, सर मैं 2003 लास्ट मतलब जनवरी दो हज़ार चार से लेके और 2020 तक मैं साढ़े सोलह साल भारतीय सेना में जॉब किया।
हम्म
एज अ मैं हौलदार रिटायर हुआ और मैं टेक्निकल कोर में था सिग्नल में, और वहाँ से मैं पाँच छः जगहों पर पोस्टिंग किया। मैं पोस्टिंग हाई एल्टीट्यूड भी काटा, कुपवाड़ा में रहा, उसके बाद श्रीनगर में मेरी दो बार पोस्टिंग रही, एनएसजी भी काटा मैंने, पैरा का कोर्स भी किया और जी मैं एनएसजी में भी रहा।
एनएसजी कमांडो भी रहे आप?
और मैं सौभाग्य मेरा हुआ कि जो आज के प्रधानमंत्री जी हैं उनके साथ भी मुझे कुछ दिन सर्व करने का मौका मिला एनएसजी के द्वारा।
हम्म।
और एनएसजी में भी हमने काफ़ी एज अ कमांडो हमने काफ़ी अच्छा ड्यूटी वहाँ पे निभाया। सर
कितनी उम्र थी जब आपकी सर रिक्रूटमेंट हुई थी, तो किस पोस्ट पे हुई थी रिक्रूटमेंट?
उस मैं सिपाही एज अ जितने भी जाते हैं तो सब सिपाही जाते हैं।
सिपाही। जैसे ऐसे हुई, जैसे हो, हो रही है रिक्रूटमेंट।
जी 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 सत्रह रिक्रूटमेंट है हमारे साथ।
हाँ
जब हम भर्ती हुए थे तो उस समय साढ़े सोलह साल एज रखा जाता था भारतीय सेना में ज्वाइन होने के लिए।
अच्छा,
हाँ, लेकिन अब साढ़े सत्रह हमारे मतलब 2005 से ये संशोधन हुआ, 2005 के बाद जितने भी बच्चे हुए साढ़े सत्रह, तो हम सत्रह साल तीन महीने में भारतीय सेना में ज्वाइन किए थे।
जी।
और फिर साढ़े सोलह साल सर्विस की है लगभग, और फिर जो तरीका होता है रिटायरमेंट का उस तरह से अपने रिटायरमेंट लिया आपने, है ना?
जी जी जी। रिटायरमेंट। जी जी जी। पंद्रह साल बाद रिटायरमेंट हम ले सकते हैं। पंद्रह साल बाद हमें फुल पेंशन लागू है।
हम्म।
तो मैं पंद्रह साल नहीं, साढ़े सोलह साल करके मैं भारतीय सेना से रिटायर हुआ।
और अभी आरा में क्या करते हैं आप?
आरा में मैं, मेरा एकेडमी है, भोजपुर फ़िज़िकल एकेडमी के नाम से। तो Bhojpur physical academy.
भोजपुर physical academy.
तो मैं उसमें बच्चे जो अर्धसैनिक बल सी ए पी एफ़ या आर्मी, एयरफोर्स, नेवी या स्टेट गवर्नमेंट के कहीं भी, जैसे मैं, मेरे अभी पीछे आप देख सकते हैं, काफ़ी मैंने Bihar पुलिस में, मध्य प्रदेश पुलिस में, उत्तर प्रदेश का और Bihar का जो एसआई का भी चल रहा है, इसमें मैंने काफ़ी जो बच्चों को फिजिकली फिट के लिए किया हुआ है।
अच्छा, मतलब आप उनको ट्रे सिखाते हैं, ट्रेनिंग देते हैं।
जी। सिखाते हैं। जी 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 जी।
अच्छा, क्या आप ट्रेनिंग वीडियो है कुछ आपके पास कि देता हुआ ऐसा कुछ कि दिखा सकें आप मुझे, कैमरे पे अगर ऐसे दिखा सकें आप तो?
हाँ हाँ हाँ। ये मेरे बच्चे हैं।
अच्छा, ये आप हैं क्या, ये पीली वर्दी में?
हाँ, ये ये मैं हूँ।
ये कहाँ चलाते हैं स्कूल आप?
ये जैन कॉलेज में।
अच्छा, पास में ही है।
हाँ, जैन कॉलेज है, स्टेशन के पास में ही है, उसी में ये ट्रेनिंग चल रही है बच्चों की।
हाँ, तो रोज़ रोज़ करते हैं बच्चे ट्रेनिंग,
हाँ, रोज़ को सुबह से पाँच से सात और शाम को चार से छः।
मतलब जब गर्मी या धूप के हिसाब से आप काम।
हाँ जी जी जी। हाई जंप, लॉन्ग जंप सबकी प्रैक्टिस बच्चे करते हैं, शॉर्ट पुट्स वगैरह, रनिंग का सौ मीटर, दो सौ, चार सौ, सोलह सौ, पाँच किलोमीटर जितने भी।
हम्म।
जी।
अच्छा, और मतलब कि यूट्यूब चैनल भी है, कई लोग यूट्यूब चैनल बनाना बनाते हैं ना ऐसे, कुछ कुछ लोग बनाते हैं अपना ना, मैंने देखा है।
हाँ, यूट्यूब बच्चे बच्चे मुझे भी प्रोत्साहन किए, हमारी बच्चियाँ हैं, ये हमारी लड़कियाँ हैं, इनको भी मैं कमांडो की तरह ही ट्रेनिंग देता हूँ।
अच्छा।
ना मैं ना लड़के लड़की में भेद नहीं समझता हूँ, मैं सोचता हूँ कि हमारी लड़कियाँ भी कल गए ऐसे तैयार हो जाए। मान लीजिए जॉब नहीं लगा तो कम से कम अपना तो प्रोटेक्शन कर सकती हैं ये।
अच्छा, ठीक है, हाँ, मतलब फिजिकल ट्रेनिंग तो ज़रूरी है, फिजिकल वर्क एक्सरसाइज ज़रूरी है।
जी जी। फ़िज़िकल ट्रेनिंग। जी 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 जी। जी सर जी।
कितने समय से दे रहे हैं? 2020 में आए तब से आप यही दे रहे हैं?
आ, नहीं, 2021 से जनवरी से मैंने शुरू किया और 2021 अप्रोक्स मेरे पास आठ सौ छियानवे बच्चे आए थे अब तक और उसमें से मैक्सिमम बच्चे चले गए हैं।
हम्म, कितने लोगों को आप सिखा रहे हैं?
अभी अप्रोक्स 200 के करीब में बच्चे हैं मेरे पास।
Agneepath scheme जिसलिए हम लोग निकले हैं, Agneepath scheme, उसको लेकर जो चार साल बाद आपको सेवा से बाहर किया जाएगा और आपको ग्यारह लाख इकहत्तर हज़ार रुपये, शायद अगर मैं गलत नहीं हाँ, ग्यारह लाख इकहत्तर हज़ार रुपये के आप, आप आसपास आपको धनराशि दी जाएगी।
जी सर। जी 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 सर। जी। जी। अप्रोक्स यस। जी।
पोस्ट रिटायरमेंट बेनिफिट्स जो आपको मिल रही हैं वो शायद अब जो रिक्रूट होने जाएंगे उनको नहीं मिलेगी, ये है।
जी जी जी। नहीं मिलेगी।
तो आपका इस योजना पे, लेकिन इस पे मैं सवाल को एक तरीके से रखूँ, उसका ये भी है कि लोगों का तर्क है, का, लोग कहते हैं कि सरकार का तर्क है कि बड़ा रिफॉर्म था फौज फौज के लिए, कि फौज में युवा और और ज़्यादा जुझारू किस्म के लोगों की आ, आ, क्या, हाँ, कि उसकी अब क्या की तादाद बढ़ेगी, उस हिसाब से फौज फौज में लोगों की का सर्कुलेशन होता रहेगा।
हम्म हम्म हम्म। औसत। जी जी। जी जी। हम्म हम्म हम्म।
आप क्या सोचते हैं Agneepath के बारे में?
सर मैं जहाँ तक बताऊँ कि मैं पंद्रह साल भी अगर जॉब किया तो सत्रह साल में जो युवा भर्ती होता है और पंद्रह साल में भी अगर वो रिटायर करता है तो उसकी एज तो थर्टी टू ही तो थर्टी टू में क्या युवा नहीं रहता है? उसके अंदर पूरा जोश रहता है। अब हमारे, मैं क्या प्रौढ़ थोड़े हुआ हूँ, आज भी मेरे अंदर पूरा जोश है, मेरे अंदर तजुर्बा है और मेरे अंदर जोश है। तो ये जो अग्नि स्कीम में सरकार के द्वारा ले आया गया है तो इसका तो देखिए दोनों चीज़ है सर, पॉजिटिव भी अगर कुछ देखा जाए, निगेटिव, निगेटिव ज़्यादा है, पॉजिटिव, हाँ निगेटिव ज़्यादा है, पॉजिटिव कम है।
दोनों ही बताइए, दोनों ही बताइए। चलिए, जो कम है पहले वही बताइए आप।
हाँ पॉजिटिव इसलिए है कि चलिए हर युवा को एक बार सेना में जाने का मौका मिलेगा। जहाँ तक मैं देख रहा हूँ कि मेरे पास भी लगभग 200 से ऊपर बच्चे तैयारी कर रहे हैं, वो आर्मी और पुलिस की ही तैयारी कर रहे हैं, सब बच्चे इसी उम्र वाले हैं, सत्रह से तेईस, सत्रह से तेईस वाले बच्चे मैक्सिमम हैं। ये एक मेरी तरफ से पॉजिटिव है कि हाँ बच्चा हर युवा को एक बार सेना में वर्दी पहनने को मौका मिलेगा, हर एक युवा अपने आप को स्ट्रांग महसूस करेगा, जो वहाँ की ट्रेनिंग होती है उसको उसको लेके और बाहर में एक अलग सा उसका मतलब डिसिप्लिन में अपने आप को दिखाएगा कि मैं उसके मतलब आप दूर से ही देखेंगे, एक भारतीय सेना का जो ट्रेनिंग करके निकला हुआ है वो आपको दूर से पहचान में आ जाएगा कि हाँ ये एक ट्रेनर सोल्जर है, एक ट्रेंड सोल्जर है। ये तो पॉजिटिव इस वे में मैं सोच रहा हूँ। और और निगेटिव इसके ज़्यादा हैं सर, निगेटिव इसके ज़्यादा हैं सर कि जैसे कि आप बोल रहे हैं कि हम 25 परसेंट को रखेंगे, 25 हाँ 25 परसेंट मान लीजिए सौ बच्चे हैं तो 25 रहे और पचहत्तर चले गए।
क्या पच्चीस को रिटेन करेंगे, स्थायी नौकरी देंगे।
अब पचहत्तर जो चले जाएंगे उनकी क्या गलती है, वो तो आपने उनको सबको ट्रेनिंग दिया है। और यहाँ पर जो आप भर्ती प्रोसेस ले रहे हैं एज ए एक्सीलेंट बॉय ही आप वहाँ पे लेंगे, रिटेन, मेडिकल, फिटनेस सब उसका वही रहेगा जो उस बच्चे का रहेगा। तो आप उनको बाहर जब कर रहे हैं तो ये तो गलत है। गलत तो मैं इसको इसलिए मान रहा हूँ कि वो फिर बच्चा कहाँ जाएगा। आप बोल रहे हैं कि फिर से वो तैयारी कर सकता है। सर मैं एज अ सोल्जर मैं आपको इतना चीज़ की गारंटी दे रहा हूँ कि जो चार साल वहाँ पर ट्रेनिंग करेगा ना, वो फिर पढ़ नहीं पाएगा, उसकी पढ़ाई नहीं हो पाएगी। भारतीय सेना का जो माहौल होता है अंदर का, उसमें बच्चे पढ़ाई नहीं कर पाएंगे।
कैसा माहौल होता है?
मतलब दिन भर बिजी बिजी शेड्यूल रहता है आपको ट्वेंटी फोर आवर्स। एक भारतीय सेना ये जो ट्वेंटी फोर आवर्स की अपनी सर्विस कराती है बच्चों को, बाकी पुलिस वगैरह में आप जाइएगा, सी ए पी एफ में जाइएगा तो आठ घंटे की ड्यूटी होती है, लेकिन भारतीय सेना में हमें फॉर्म पे भी साइन कराया गया कि आप ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए बिजी हैं। तो ट्वेंटी फोर आवर्स जब वो सेना के काम के लिए बिजी रहेगा तो पढ़ेगा कब? या वो जब तेईस साल या इक्कीस साल में जब घर वापस आ जाएगा उसके बाद उसका थोड़ा माइंड उस टाइप के कारण काम नहीं करेगा। इधर से तो पढ़ने के समय में चला गया सेना में, सेना में चार साल उसने खपत किया, फिर उसके बाद निकलेगा तो वो फिर सेट होने में उसको समय ज़्यादा लग जाएगा। इधर अभी मैट्रिक या इंटर पास करके फिर से तैयारी कर वो कर सकता है, लेकिन फिर वहाँ से आने के बाद फिर अगर आप उसको बोलेंगे तैयारी करने के लिए, ये जो बाहर में बच्चे तैयारी कर रहे हैं और उसकी तैयारी दोनों का कंपैरिजन आप सर नहीं कर सकते हैं। वो बच्चा उसके लेवल के कंपटीशन की तैयारी नहीं कर सकता है। इसके ऊपर सरकार को इस बिंदु के ऊपर बहुत विचार करना चाहिए।
अच्छा, लेकिन यहाँ पे एक तर्क है, देखिए, एक तो एक होता है सेना में रिक्रूटमेंट का, इंडियन मिलिट्री एकेडमी का जो एग्ज़ाम होता है, N D A I M A के एग्ज़ाम आप निकालते हैं, वहाँ पर आप आ, वहाँ पर आप ट्रेनिंग लेते हैं इंडियन मिलिट्री एकेडमी में, और फिर वहाँ पे आप एज एन अफसर नियुक्त होते हैं, ठीक है।
जी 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 जी
एक तो वो होता है, और एक ये रिक्रूटमेंट स्कीम होती है जिस तरह से ये आप दौड़ लगाते हैं, सीने का नाप देते हैं, फिजिकल निकालते हैं, टेस्ट करते हैं, तब जाते हैं। तो लेकिन यहाँ पे एक तर्क ये है सर कि चार साल बीते, चार साल आपको अब ये तर्क है, आ रहा है कि इन लोगों को अब कई कई राज्य वाले बोल रहे हैं कि इनको पुलिस की भर्ती में वरीयता देंगे।
जी जी जी।
अभी आज मैं खबर देख रहा था, मुझे नहीं पता सही है कि नहीं, कि कुछ कुछ लोग कह रहे हैं कि अब धीरे धीरे किसी किसी केंद्रीय बलों में, केंद्रीय रिजर्व पुलिस में उनको थोड़ी सी रिजर्वेशन मिलने की बातचीत हो रही है कि उनको रिजर्व किया जाएगा जो निकले हैं अग्निवीर जो निकले हैं, और उनको ग्यारह, साढ़े ग्यारह, पौने बारह लाख का एक इनसे वो भी मिल रहा है, टैक्स फ्री अमाउंट मिल रहा है, जिसका शायद वो जो भी उपयोग करना चाहें।
जी। अग्नि जी जी जी। जी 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 जी। जी जी।
तो क्या इन इन चीज़ों को आप कैसे देखते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल। जैसे मैं आपको बता दूं सर, कल टाइम्स इंडिया के जो राहुल कंवर जी हैं, इनसे भी मेरी बात हुई थी और वहाँ पर हमारे सेना से कर्नल राज्यवर्धन सिंह राठौर जो बीजेपी के एमपी भी हैं और हमारे मतलब वरिष्ठ एक अधिकारी major general GD Bakshi sir भी थे। तो मैंने भी वहाँ पे इस बात को रखा था कि सर आप उनको प्रॉमिस मत कीजिए। तो इस बात का बख्शी सर ने मेरे बात को काफ़ी सराहा भी था कि ये जो लड़का बोल रहा है कि आप प्रॉमिस कर रहे हैं, आप प्रॉमिस मत कीजिए। स्टेट आप बताइए कि उत्तर प्रदेश में आज की डेट में तो आप देख रहे हैं कि योगी जी हैं, योगी जी ने प्रॉमिस कर दिया, एमपी में प्रॉमिस हो गया, अभी गृह मंत्री जी ने प्रॉमिस कर दिया। इसका रूल एक लाइए सर। मैं आपके इस अग्निवीर जो Agneepath का जो स्कीम है इसको मैं सलूट करूंगा। कब? जब आप उसका एक रूल लाएंगे कि वो जो पचहत्तर परसेंट बच्चे हैं वो ट्रेंड सोल्जर हैं सर। इंडियन आर्मी का जो ट्रेनिंग किया ना, उसको और कहीं विश्व में ट्रेनिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसको अर्धसैनिक बल, Bihar पुलिस, स्टेट पुलिस, किसी भी में अब वहाँ से आया। आप एक देख रहे हैं कि एक्सीडेंट बॉय है तो आप उसको 25 परसेंट को आर्मी में ले रहे हैं, जो पचहत्तर परसेंट में भी आप छांटिए कि यहाँ पर ये बेहतर ए, ए, इसका रिपोर्ट कार्ड, वहाँ से रिपोर्ट कार्ड के मिलेगा, उस रिपोर्ट कार्ड के हिसाब से उनको बोलिए कि यहाँ से ये 10 परसेंट को हम दिल्ली पुलिस में लेंगे। जो सबसे सीएपीएफ की सबसे अच्छा पोस्ट होता है वो दिल्ली पुलिस होता है। उसके बाद अर्धसैनिक बल होता है जो C A P F, C I S F, उसमें आप डालिए। उसके बाद B S F, I T B P, उसमें डालिए उनको। प्रॉमिस नहीं, रूल के हिसाब से कि हाँ आपको मिलेगा ही मिलेगा, कानून लेके आइए बस।
मतलब आप कह रहे हैं कि आप, आप, आप ये कानून लेकर आइए, ये नियम लेकर आइए कि ऐसा होगा ही होगा।
तब तो हम इसको, हम ही नहीं, हर बच्चा बच्चा इसको सलूट करेगा, इस फैसले को सलूट करेगा हर बच्चा बच्चा। हम हम तो बोल रहे हैं कि इसमें हम लोग बच्चे भर भर के देंगे इस योजना के तहत, और हर बच्चा इसको सलूट करेगा, लेकिन आप प्रॉमिस मत कीजिए। जी सर।
अच्छा, एक चीज़ बताइए, आप खुद फोर्सेस में रहे हैं, अभी आप जिस फोर्स पे नियुक्त हुए थे, बहुत सारे बच्चे उसी उसी पोस्ट पे नियुक्त होके जाएंगे।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल।
वो जो आर्मी की ट्रेनिंग होती है, फ़ौज की ट्रेनिंग होती है, उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं।
जी
उसमें आपको आ, खाना बनाने से लेकर, आपको बिस्तर बनाने से लेकर, खाना बनाने की तैयारी से लेकर इंटेलिजेंस तक की ट्रेनिंग दी जाती है, है ना?
जी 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 बिल्कुल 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 बिल्कुल।
आ, सिपाही है चाहे नहीं है, सबको सबके लेवल के हिसाब से काम बटा मिलता है, उसकी ट्रेनिंग मिलती है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
तो मैं चाह रहा हूँ कि आपकी ट्रेनिंग कितने समय में हुई थी और उसको उस ट्रेनिंग को अगर Agneepath के स्कीम में रख के देखें तो क्या देखते हैं हम लोग, आपकी ट्रेनिंग कैसे, कितना समय हुआ था, मतलब एक एक मुकम्मल सैनिक बनने में, मैं, मैं ऐसी मोटी भाषा में कह रहा हूँ, कितना समय लगता है और अभी Agneepath के स्कीम स्कीम में कैसे देखेंगे आप उसको?
जी जी जी। जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। नहीं नहीं, सही सही बोल रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल। मैं आपके जो स्टार्टिंग से आप किए थे कि को सफाई से लेके और खाना बनाने तक, सर हर ट्रेड की वैकेंसी अलग अलग आती है, हर ट्रेड वाइज बच्चे अलग अलग जाते हैं। जो ट्रेड्समैन से जाते हैं वो कुक होते हैं, उसमें सफाई वाले, वाशरमैन, मोची सब होते हैं, उनका काम अलग है।
हाँ जी,
वो उनका ट्रेनिंग होता है छः महीने के बेसिक जो ट्रेनिंग होता है वो छः महीने के लिए लागू सबको है। उसके बाद वो उनको काम सिखाया जाता है एक साल, वो डेढ़ साल में सीख सकते हैं। ट्रेड्समैन डेढ़ साल में काम को अपना सीख सकता है।
ठीक है।
जो जीडी से बच्चे जाते हैं, आ, अगर मान लीजिए जो आरटी में जा रहा है, आरटी में बच्चा छः महीना बेसिक, जो पहले नौ महीने की बेसिक होती थी, अब उसको छः महीना Artillery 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 में जो बच्चा जा रहा है उसको छः महीना तो बेसिक, जो पहले नौ महीने के बेसिक होता था उसको आप छः महीना ले आए, तो छः महीने के बाद जब यूनिटों में जाएगा तो उसको गन सीखने में, आर्टिलरी के इतने बड़े बड़े गन होते हैं, इतने हथियार होते हैं, उसको सीख नहीं पाएगा वो।
आरटी क्या होता है full form sir? Artillery, अच्छा ऐसे।
उसको सीखने के लिए कम से कम कम से कम पाँच से छः साल चाहिए। हाँ, एज अब मैं अपने ऊपर आता हूँ, मैं टेक्निकल सोल्जर भर्ती हुआ था, मैं टेक्निकल टेन प्लस टू करके साइंस से और टेक्निकल सोल्जर भर्ती हुआ था, और साढ़े तीन साल की मेरी गोवा में ट्रेनिंग चली थी। साढ़े तीन साल मैंने वहाँ बहुत सारे इक्विपमेंट जैसे ये सिविल नेट, आर्मी नेट, जो भी मतलब ये अपना एक्सचेंज एक्सचेंज साइड से जो हमारी इक्विपमेंट, बहुत सारी इक्विपमेंट होती है वहाँ पे।
क्या क्या सिखाया गया था कुछ ट्रेनिंग में? मैप्स वगैरह बोल रहे हैं क्या ये इंटेलिजेंस मैप्स हैं क्या ये?
नहीं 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 इंटेलिजेंस नहीं, हमारा कोर सिग्नल कोर होता है कम्युनिकेशन के लिए, कम्युनिकेशन के लिए।
सिग्नल कोड, ठीक है, ठीक। अच्छा हाँ।
तो कम्युनिकेशन के लिए हमें साढ़े तीन साल का ट्रेनिंग दिया गया। हम वहाँ पे सर्वोच्च पद पे थे, हमें वहाँ पे सर्वोच्च जो उस सिग्नल के जो सर्वोच्च बच्चे होते हैं उसमें हम लोग शुमार थे।
हम्म।
हाँ, तो साढ़े तीन साल हमने जो वहाँ गोवा ट्रेनिंग किया उसको हमने प्रैक्टि थ्योरेटिकली सीखा कि ये इक्विपमेंट ऐसे होता है, ये इक्विपमेंट ऐसे होता है। लेकिन जब हम यूनिट में गए तो उसका अपोजिट था। यूनिट में हमने सीखने में फिर पाँच साल लगा, यूनिट को समझने में, सीनियर को समझने में, पूरे से सिस्टम को समझने में, पूरी इंडियन आर्मी को समझने में हमें फिर से पाँच साल लगे। यानी कि कितना साल हो गया, साढ़े आठ साल हो गया। साढ़े आठ साल में जाके हमने सीखा कि हाँ अब हम सोल्जर हैं, अब हम कहीं भी काम इंडिपेंडेंट कर सकते हैं। तो ये बच्चे तो नहीं कर पाएंगे, ये चार साल में क्या सीखेंगे।
चार साल की नौकरी ही है तो साढ़े आठ साल, जो पच्चीस फीसद है शायद उनको ये मौका मिलेगा।
हाँ, जो पच्चीस फीसदी जो निकलेंगे, अब ए, जो अब जैसे मान लीजिए सिग्नल में गया या ईएमई में गया, वो तो साढ़े तीन साल की ट्रेनिंग करके फिर छः महीना नौकरी कहीं भी करेगा और घर वापस आ जाएगा। जो पच्चीस परसेंट जाएंगे फिर से इनको सीखने का मौका मिलेगा। लेकिन ये जो पच्चीस पचहत्तर परसेंट निकलेंगे सिग्नल से, ईएमई से, एएमसी से या टेक्निकल ट्रेनिंग करके, इनका प्लेसमेंट कहाँ होगा? सवाल ये है सर।
ठीक है, इनके प्लेसमेंट के लिए भी बहुत सारे जगह हैं। सी ए पी एफ में आर एम जो रेडियो मैकेनिक होते हैं, आर ओ होते हैं, रेडियो ऑपरेटर होते हैं, इनके जगहों पे इनको शुमार बैठाया जा सकता है। ये बेहतर, इनसे बेहतर इनको आप, आप ट्रेनिंग देंगे सर। एक सी ए पी एफ में आप भर्ती करेंगे किसी सोल्जर को, उसको ट्रेनिंग देने में आपको चार से पाँच साल लगेगा, जबकि ये ट्रेंड सोल्जर है, इनको आप ले सकते हैं। बेहतर प्लेसमेंट है सर। इसके ऊपर सरकार को इस बिंदु के ऊपर विचार करना चाहिए। और ये अगर ये विचार कर दे तो ये अग्निवीर जो Agneepath जो स्कीम लाए हुए हैं, टीओडी लाए हैं, इसको हर बच्चा सल्यूट करेगा। और मैं
आपके स्टूडेंट्स को अंदर कैसा माहौल है इसको लेके, इस स्कीम को लेके?
आ, सर बच्चे हैं, उनको तो समझ नहीं है इस चीज़ का, वो तो हम मेरी बातों को समझ रहे हैं। मैं तो बोल रहा हूँ कि तुम तैयारी करो, तुम उस पच्चीस परसेंट में क्यों नहीं रहना चाहते हो, उस पच्चीस परसेंट बाहर क्यों देखते हो अपने आप को? तुम बोलो कि हाँ तुम बेस्ट हो, तुम पच्चीस परसेंट में रह के आओगे। लेकिन सरकार को एक बार मैं आपके Lallantop के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि सर इसके ऊपर सरकार को एक बार आप मैसेज पहुंचाइए कि इसके ऊपर विचार कीजिए कि जो पचहत्तर परसेंट ट्रेंड सोल्जर आ रहे हैं ना, उसको रिप्लेसमेंट जल्दी दीजिए, उसको वहाँ पे रखिए। लड़कियाँ भी जाएंगी, लड़कियों को भी आप दीजिए, Bihar पुलिस, स्टेट पुलिस या सी ए पी एफ में दीजिए उनको, क्योंकि ये ट्रेंड होंगे ना सर। आपको दोबारा इनको, जैसे मान लीजिए स्टेट पुलिस में कोई बच्चा या लड़की या लड़का भर्ती होगा तो उसको ट्रेनिंग देने के लिए आपको एक साल और चाहिए, उसके ऊपर आपको पैसा खर्चा करना पड़ेगा। लेकिन ये पचहत्तर परसेंट तो एकदम ट्रेंड होंगे, और इंडियन आर्मी ने जिनको ट्रेनिंग दिया है उनको कहीं भी दुनिया में जाकर ट्रेनिंग लेने की ज़रूरत नहीं है, उनको आप डायरेक्टली जॉब करा सकते हैं।
चंदन जी, ये बातें आपकी सही हैं और मैं इसके साथ ये भी जानना चाहता हूँ कि इसको लेकर Protest हो रहा है और Protest में बहुत सारी हिंसा की खबरें आ रही हैं, इन सब चीज़ों पे आप क्या कहते हैं?
जी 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 जी
मतलब एज अ ट्रेनर जो आप लोगों को तैयार कर रहे हैं, क्योंकि अब ऐसे में सवाल उठते हैं, जो लोग Protest कर रहे हैं उन पे सवाल उठने लगते हैं ना कि भाई आप ट्रेन जला दे रहे हो, हम कहाँ से आपकी बात सुनेंगे, कि आपके ऊपर कार्रवाई करेंगे कि बात सुनें आप।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। हम्म जी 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 बिल्कुल
मतलब मैं प्रशासन की अगर के नज़रिए से देखूं तो मैं ये कहूँगा, मैं कहूँगा कि मैं स्टूडेंट्स के नज़रिए से देखूं तो मैं ये कहूँगा कि भाई हमको तो अपनी बात सुनानी है, हमको जो बात सुनानी है जो करना हो करें।
बिल्कुल जी जी बिल्कुल बिल्कुल सर, मैं इसका तो बहुत कड़ी निंदा करता हूँ।
आप ऐसी घटनाओं पर क्या सोचते हैं?
जो भी ये किए हुए हैं, मैं अपने बच्चों को इसके बारे में काफ़ी बड़ी हिदायत दिया। मेरे पास जितने भी बच्चे हैं मेरे कंट्रोल में हैं, मतलब अगर तुम्हारे में से कोई पाया गया तो मैं उसको यहाँ से तो पहले अपने एकेडमी से बाहर करूँगा और मैं खुद जाके पुलिस को बताऊँगा तुमने गलती किया हुआ है। इन सब चीज़ों में रहोगे सर, बच्चों को मैं आपके माध्यम से, Lallantop के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि बच्चे इन सब चीज़ों से दूर रहें। जो एक्चुअली तैयारी कर रहे हैं वो दूर रहें, क्योंकि अगर एक बार आपने एफ, आपके ऊपर एफ आई आर हो गया तो आप ना पुलिस में जाने के लिए बचेंगे ना सेना में जाने के लिए बचेंगे। आपका एफ आई आर ही क्लियर नहीं होगा, आपका जो वेरिफिकेशन होगा ना, कि जो वेरिफिकेशन होता है वो क्लियर ही नहीं होगा। उसी पुलिस के द्वारा जाके आपको वेरिफिकेशन कराना है। तो आप इन चीज़ों से दूर रहें। और कुछ इसमें मुझे तो लगता है कि सर असामाजिक तत्व के लोग घुस गए हैं, बच्चे नहीं हैं इसमें। मैं जहाँ तक इसको पूरा वीडियो भी देख रहा था, अपने टीवी के माध्यम से भी देख रहा था, इसमें बच्चे नहीं हैं। वो बच्चे नहीं हैं इसमें जो तैयारी कर रहे हैं, जिनकी उम्र सत्रह से तेईस है, वो बच्चे नहीं हैं इसमें। कुछ असामाजिक तत्व हैं जो इस माहौल को बिगाड़ना चाह रहे हैं। दो हज़ार इक्कीस में जनवरी से लेकर मार्च तक में बहुत बड़ी तादाद में भर्तियाँ भर्तियाँ हुई थी और बीच में मेरे पास से लगभग पच्चीस लड़के आए थे जो रिलेशन भर्ती के लिए जाना चाहते थे। अलग अलग यूनिटों में रिलेशन भर्तियाँ निकलती है, जो भारतीय सेना में जॉब कर रहे हैं या रिटायर हो गए, उनके बच्चे होते हैं या भाई होते हैं जिनको रिलेशन में भर्ती करा के वो भी आर्मी सोल्जर ही जाते हैं। लेकिन उनका क्या हुआ कि पिछले एक साल से वो फिजिकल क्लियर करके, मेडिकल क्लियर करके रिटर्न की तैयारी कर रहे थे। वो बच्चे जो तीन बच्चे सुसाइड किए हैं, उन बच्चों में तीनों बच्चे उसी टाइप के बच्चे हैं जो पिछले एक साल से इतने पैसे खर्चा करके, गार्जियन को आप जितना पैसे मांगेंगे ना तैयारी के लिए ब, ब, दिया जा रहा है, तो वो बच्चे उनकी क्या गलती थी? आपके माध्यम से मैं Lallantop के माध्यम से सरकार से रिक्वेस्ट करता हूँ कि उन बच्चों का क्या गलती था जो बच्चे पिछले डेढ़ साल से अपना फिजिकल, अपना मेडिकल, रिटर्न की तैयारी में लगातार पैसे खर्चा कर रहे हैं, गार्जियन लोन सूद लेके पैसा दे रहा है, उनके क्या गलती थी? उनके बारे में आप क्यों नहीं सोचे? एक बार आप जैसे सर अभी बता रहे थे कि आप जानिए, इंटेलिजेंस को भेजिए जनता के बीच में, बच्चों के बीच में भेजिए। जो सर काम कर रहे हैं वो आप कीजिए। सरकार ये अगर काम करती तो हो सकता है कि ये जो नौबत देख रहे हैं ये ना आता। हाँ, मान सकता हूँ कि इसमें दो परसेंट तीन परसेंट वो बच्चे होंगे जो पिछले डेढ़ साल से केवल और केवल रिटर्न की तैयारी कर रहे थे, लेकिन उनको बिना सूचना दिए आपने उनके पीठ पे नहीं पेट पे लात मार दिया। वो बच्चे क्या करेंगे? वो तो बिल्कुल हताश पड़े हुए हैं, जिनका एज खत्म हो गया था सर। वो इस भरोसे में थे कि सरकार उनके लिए, मान लीजिए तेईस साल की उम्र जो लड़का पिछले साल 2021 में भर्ती क्लियर किया, मेडिकल क्लियर किया, अब तो उसको था ना कि मैं भर्ती हो जाऊंगा, एक महीना दो महीना छः महीने में भर्ती मेरा रिटर्न आएगा, मैं ज्वाइनिंग कर लूँगा। लेकिन उनको तो आपने बिल्कुल बोला कि नहीं आपका सब खत्म हो गया, आप डायरेक्ट कुछ नहीं कर पाएंगे, वो इसी स्कीम में आएंगे, एज रहेगा तो आएंगे, नहीं तो चले जाएंगे।
वो कुछ नहीं कर पाएंगे।
तो डेढ़ साल मतलब तेईस साल का जो युवा उस समय होगा वो तो साढ़े चौबीस का हो गया, फिर उसके लिए क्या लेके आए उनको?
हालांकि इस साल के लिए उन्होंने एज लिमिट में रिलैक्सेशन दिया है दो साल का ना, तो इस साल के Agneepath में दो साल बढ़ाया है, इक्कीस से तेईस कर दिया।
वो तो पहले से भी था सर, तो उनका क्या होगा जो पिछले डेढ़ साल से तैयारी करते, वो ज़्यादातर हताश हैं, वो ज़्यादा हताश हैं, वो ज़्यादा मतलब जो सुसाइड का केस देख रहे हैं वो ज़्यादा बच्चे वही हैं जो पिछले डेढ़ साल से गार्जियन के, मान लीजिए किसान का बच्चा है, देखिए सर पुलिस में और फौज में एक ही बच्चा जाता है किसान का, गरीब घर का।
वो ज़्यादा बड़े होते हैं एज में।
आप कभी देखे अमीर घर का बच्चा जाते हुए, किसी बिजनेसमैन का बच्चा देखते हुए फौज में जाते हुए? नहीं जाएगा। हम लोग
नहीं नहीं, ये बात ये बात मतलब मैं इस बात से थोड़ा सा समझ सहमत भी हूँ, लेकिन अलग तरीके से कि गरीब और मध्यम वर्गीय, निम्न मध्यम वर्गीय परिवार के जो बच्चे होते हैं वो सिपाही की भर्ती में जाते हैं, और थोड़ा सा ऊंचा तबका होता है अगर फाइनेंशियली हल्का सा तो वो एनडीए की तैयारी करते हैं, वो ऑफिसर्स की तैयारी करते हैं।
जी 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 अफसर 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 जाते बिल्कुल बिल्कुल अफसर की तैयारी कर जी जी बिल्कुल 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 बिल्कुल।
ये ऐसा मैंने देखा है अमूमन। जी
तो ये जो पिछले डेढ़ साल से बचे थे, इनके बारे में आपके आपके आप भी तो सरकार के पास रखिएगा इस बात को, उनकी क्या गलती थी, उनके लिए आपने क्या सोचा? उनको तो आपने बोल दिया आप भी उसी स्कीम में आ गए। वो बच्चे के जो सुसाइड कर रहे हैं, वो बच्चे जो हो सकता है कि दो परसेंट में होंगे, वो पक्का होंगे, वो दो परसेंट होंगे, उनकी मांगे तो आपने उनको उनको तो उनके ऊपर तो आपने विचार ही नहीं किया। तो प्लीज़ इसके बारे में भी सोचा जाए। Thank you sir.
Chandan ji थे, चंदन जी अपनी बातें स्टूडेंट्स के बातें रखते हुए हम यही इसरार कर सकते हैं बार बार, यही बा, इसी बात का बार बार हम इसी बात की बार बार ज़िद कर सकते हैं कि हर पक्ष हर पक्ष को सुने, लॉ एंड ऑर्डर को सुना जाए, छात्रों को सुना जाए, सरकार को सुना जाए, हर पक्ष हर पक्ष की सुने। ये कम्युनिकेशन गैप ना हो, कहीं कोई बात रह न जाए, कहीं कोई बात अनुत्तरित न रह जाए, कहीं कोई क्राइम ना हो। पूरे तंत्र का भरपूर उपयोग करके हिंसा को और Protest को और तमाम कारणों को समझा जाए और उसका उचित निवारण किया जाए। ऐसी आशा करनी चाहिए अपनी सरकारों से, लोगों से, तंत्र से, जिसमें हम सब आप, जिसका हम सब आप हिस्सा हैं। मैं और मेरे साथी Pankaj इस मुद्दे पे बने हुए हैं। हम और रिपोर्ट्स के माध्यम से इस मामले को ट्रेस आउट करेंगे। आप Lallantop देख रहे थे, शुक्रिया।